मुझजफरपूर में फिर से सराप के लिए छापे मारी करने गई मज निसेद के टीम पर हमला हुआ है ताजा मामला काटी थाना छेतर के नगर परिशद अंतरगत पकड़ी गाउं का है जहां देर राथ मज निसेद की टीम पर अस्थानिय सराप माफिया ने हमला कर दिया और लगभग 20 मिनट तक पुलिस टीम के साथ बदसलू की भी की वही हंगामा होने के बाद सराप माफिया के समर्धन में लोगों ने छापे मारी करने की टीम की गाड़ी को भी छती गरस्त कर दिया वही हमले की सूचना मिलते ही पुलिस प्रसासन की टीम हरकत में आई और भारी दलबल के साथ पकरी गाउं पहुँचकर पूरे मामले की जाच में जुटी हुई है बताया जा रहा है कि इस घटना में कई पुलिस कर्मी आंसिक रूप से जखमी भी हो चुके हैं वही सूचना मिलने के बाद उत्पाद विभाग के इंस्पेक्टर भी घटना स्थल पर पहुँचे और चानमिन में जुट गए हैं ततकाल मौकि पर इस्थिती नियंत्रन में हैं और अन्होनी की आसंका को देखते हुए भारी पुलिस बल की तैनाती भी की गई है अन्होनी की आसी निएआँ पराद में की तैनाती शोयुए आसी के आसी है अँपानी विभाग की छापे मारे टीम पर स्थानिय सराभ माफिया एवर्वं सरारती तत्वों द्वारा हमला किया गया जिसमें अुत पात विभाग की गारी बुरी तऱ से छती गरस्त कर दी गई है और जो जा रही है." अब हर कॉंट्रेक्टर होगा